हिंदी सिनेमा जगत में यूं तो कई सितारे रहे हैं जिन्होंने अपने करियर के दौरान कई उतार चढ़ाव देखे, लेकिन एक ऐसा भी कलाकार रहा है जिसने बेहद ही तंगहाली और गरीबी से निकलकर अपना एक अलग मुकाम हासिल किया, जिसे आज हिंदी सिनेमा जगत में डिस्को डांसर यानी कि मिथुन दा के नाम से जाना जाता है। लेकिन अपने दौर के बेहतरीन अभिनेता रहे मिथुन दा ने अपने फिल्मी करियर में काफी संघर्ष भी किया है, तब जाकर कहीं उन्हें आज पूरी दुनिया जानती है। लेकिन आज हम आपको उस वाक्य के बारे में बताने वाले हैं जब मिथुन दा अपने संघर्ष के दौर में थे, लेकिन उन्हें एक ऐसे एक्टर से कंपेयर किया जाता था जिन्हें उनकी फिल्में उस एक्टर को ऑफर कर दी जाती थीं, जिसके कारण वो काफी परेशान हो जाते थे। लेकिन उन्होंने अपने संघर्ष को जारी रखा और आज इंडस्ट्री का एक जाना माना नाम बन चुके हैं। लेकिन उन परेशानियों के दिनों में भी उन्होंने हार नहीं मानी और अपनी मेहनत के बलबूते एक बेहतरीन कलाकार के रूप में खुद को स्थापित किया। तो चलिए जानते हैं कि आखिर कौन है वो एक्टर जिन्होंने मिथुन दा से उनके संघर्ष के दिनों में उनकी सारी फिल्में छीन ली थीं। दरअसल अपने दौर के बेहतरीन अभिनेता मिथुन दा को उस समय एक एक्टर के साथ इतना ज्यादा कंपेयर किया जाता था कि उनकी हर फिल्मों में निर्देशक और डायरेक्टर कहते थे कि मिथुन से अच्छा हम इसी एक्टर को क्यों ना रख लें। और ये बात तब की है जब मिथुन दा बॉलीवुड इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाने में लगे हुए थे और अपने करियर के लिए काफी संघर्ष कर रहे थे। पर बावजूद इसके एक ऐसा ही कलाकार था जो दिखने में, एक्टिंग में, हर चीज में परफेक्ट था और उन्हें मिथुन दा से कंपेयर किया जा रहा था और इस वजह से मिथुन दा को काफी परेशानियां भी आने लगी थीं। जो फिल्में मिथुन दा को मिलने वाली होती थीं वो उसे दे दी जाती थीं। जहां मिथुन दा एक बेहद ही मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते थे और स्ट्रगलिंग कर इंडस्ट्री में आए थे, वहीं जिन्हें मिथुन दा से कंपेयर किया जा रहा था वो बेहद ही रॉयल फैमिली से थे, जिनकी मम्मी इंदौर के रॉयल फैमिली से बिलोंग करती थीं और ये एक्टर कोल्हापुर के राजा के कजन थे। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं विजेंद्र घाटगे की। यही वो कलाकार हैं जिन्हें अक्सर ही मिथुन दा से कंपेयर किया जाता था और जब तक मिथुन दा एक बेहतरीन कलाकार नहीं बन जाते थे उन्हें अच्छी फिल्में ऑफर नहीं हुई थीं। तो ऐसे में जो भी फिल्में मिथुन दा के लिए चॉइस की जाती थीं वो विजेंद्र घाटगे को मिल जाया करती थीं और इसी तरह वो कई सुपरहिट फिल्मों का हिस्सा बने। लेकिन बावजूद इसके मिथुन दा का संघर्ष जारी रहा और जब मिथुन दा एक बेहतरीन कलाकार बन गए और जब उनकी फिल्में सुपरहिट होने लगीं और उन्हें डिस्को डांसर और प्यार झुकता नहीं जैसी फिल्मों में काम करने का मौका मिला तो वो ब्लॉकबस्टर साबित हुई।
इनसे मिथुन दा को एक अलग ही पहचान मिली, जिसके बाद लगातार इन्होंने कई बेहतरीन फिल्मों में काम किया, जिसके बाद शायद ही मिथुन दा ने कभी पीछे मुड़कर देखा होगा, क्योंकि उन्हें एक अलग पहचान मिल चुकी थी। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है कि क्या मिथुन दा को आज किसी से कंपेयर किया जा सकता है? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।